नमस्कार, आप देख रहे हैं Jansatta डॉट कॉम। भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए नोटबंदी एक गेमचेंजर था। कई लोगों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस फैसले की आलोचना की, लेकिन नोटबंदी के 50 दिन पूरे होने पर पीएम मोदी ने इन आलोचनाओं को दरकिनार किया। 8 नवंबर को हुए नोटबंदी के ऐलान के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने पहली बार एक इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने नोटबंदी से पैदा हुई चुनौतियों और उनके समाधानों के बारे में बात की। पीएम मोदी ने कहा कि कालेधन, भ्रष्टाचार, आतंकवाद और माओवादियों पर लगाम लगाने के लिए नोटबंदी का कदम उठाया गया। ये फैसला छोटे समय के लिए नहीं, लंबे समय के लिए लिया गया है। उन्होंने कहा कि हाल में हुए बदलावों के बारे में आपको नीति और रणनीति में फर्क करना होगा, उन्हें एक नजर से देखने की जरूरत नहीं है। नोटबंदी का फैसला हमारी नीति दिखाता है। वहीं बार-बार फैसले बदलने पर पीएम मोदी ने कहा कि जैसे ही परेशानी हमारे सामने आई, हमने उसे सुलझाने का प्रयास किया। नोटबंदी का फैसला इतना बड़ा है कि हमारे सबसे अच्छे अर्थशास्त्री भी अपनी गणनाओं में कंफ्यूज हो गए। उन्होंने कहा कि मुझे अपने विरोधियों पर तरस आता है, खास तौर से कांग्रेस पर। उनकी बेचैनी साफ नजर आ रही है। सरकार ने लगातार संसद चलाने की कोशिश की, लेकिन विपक्ष ने हर बार अवरोध पैदा किया। अब तक के लिए इतना ही। देश और दुनिया के और अधिक खबरों के लिए देखते रहिए Jansatta डॉट कॉम।